Welcome to my channel SK KNOWLEDGE CLASS. आज का क्वेश्चन है, एक समकोण त्रिभुज का लंब उसके आधार से सात सेमी कम है तथा कर्ण तेरह सेमी है, त्रिभुज का आधार ज्ञात करें। ठीक, एक समकोण त्रिभुज है, ठीक, ए बी सी मान लिए, कर्ण लंब आधार। ठीक, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, हम आपको अच्छे से समझाएंगे। ठीक, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। यहाँ कह रहा है कि त्रिभुज का आधार ज्ञात करने, तो आधार ज्ञात करने का रहा है तो आधार को ही मान लेंगे हम लोग, लिखेंगे माना, माना त्रिभुज का आधार कितना मान लेंगे, x मान लेंगे। ठीक, तब लंब क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा, यहाँ पढ़िए क्या कह रहा है, एक समकोण त्रिभुज का लंब उसके आधार से सात सेमी कम है, तो आधार को हम क्या मान लिए, x, तो लंब जो है आधार से सात सेमी कम है, आधार क्या है x, x में सात घटा देंगे, ठीक, सेमी, ये लंब हो गया। ठीक, उसके बाद देखिए कर्ण, कर्ण हमको दिया है, कर्ण कितना दिया है, तेरह सेमी। ठीक, यहाँ लिख भी सकते हैं, क्या आ गया तेरह, आधार x और लंब कितना निकल गया x माइनस सात। ठीक, देखिए एक सूत्र होता है, आप लोग जानते होंगे, कर्ण का स्क्वायर, ठीक, बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ठीक, अब देखिए कर्ण, कर्ण कितना है तेरह, तेरह का स्क्वायर बराबर लंब, लंब कितना है x माइनस सात का स्क्वायर प्लस आधार, आधार कितना है x, जिसको हम माने हैं x, x का स्क्वायर। ठीक हो गया। अब तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर हो जाएगा बराबर, ये a माइनस बी के होल स्क्वायर पे बैठ जाएगा। ठीक, a square plus b square minus two A B होता है सूत्र। ठीक, उस पर हम बैठा दिए, ए के जगह x का स्क्वायर प्लस बी के जगह सात का स्क्वायर माइनस टू ए के जगह x बी के जगह सात और प्लस एक्स स्क्वायर। ठीक, अब देखिए एक सौ उनहत्तर बराबर एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर क्या हो जाएगा, उनचास घटा सात दूनी चौदह एक्स, ठीक। अब क्या करना है कि देखिए इसको उधर लेके चले जाना है, ठीक। अभी हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स प्लस उनचास, ये उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस एक सौ उनहत्तर, ठीक। इधर क्या बच गया जीरो, इधर क्या बचा जीरो। या इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं टू एक्स स्क्वायर माइनस चौदह एक्स, उनचास में एक सौ उनहत्तर घटेगा माइनस एक सौ बीस, और इसको बराबर में इधर भी जीरो लिख सकते हैं, ठीक। अब क्या करेंगे, इसमें से देखिए दो कॉमन आ रहा है, दो कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस सात दूनी चौदह एक्स माइनस छः दूनी बारह यानी कि साठ बराबर जीरो। एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस साठ और ये उधर जीरो के भागा में जाएगा तो क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा, ठीक। अब इसका हम लोग गुणनखंड करेंगे, ठीक। अब देखिए गुना करने पर ही गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर गुना साठ यानी कि साठ एक्स स्क्वायर हमको पुराना है, ठीक। इसको तोड़ के तो हो जाएगा बारह पंचे साठ हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस पाँच एक्स, फिर इसको उतार देंगे माइनस साठ बराबर जीरो। देखिए बारह पंचे साठ भी पुर जाएगा और पाँच में से बारह घटाएंगे माइनस सात भी पुर जाएगा। अब इसमें एक्स कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा एक्स माइनस बारह और प्लस यहाँ पाँच कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा एक्स माइनस बारह बराबर जीरो। अब देखिए ये एगो बाहर वाला लिखेंगे x plus five x plus five और एगो ब्रैकेट वाला में से एगो कोनो लिख लेते हैं एक्स माइनस बारह बराबर जीरो। तो एक्स प्लस फाइव बराबर जीरो रखेंगे तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस फाइव, उसके बाद एक्स माइनस बारह बराबर जीरो रखेंगे तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा बारह, ठीक। अब देखिए माइनस वाला तो नहीं रखेंगे, एक्स बराबर प्लस बारह रखेंगे, ठीक, क्योंकि सब प्लस वाला रखा जाता है, ठीक। तो हम क्या माने हैं, हम माने हैं कि आधार बराबर एक्स, यानी कि आधार एक्स माने हैं तो एक्स का मान कितना निकल गया बारह, ठीक। यही आधार का रहा था ज्ञात करना। एक और चीज देखिए, लंब क्या है एक्स माइनस सात, लंब एक्स माइनस सात, एक्स कितना निकला है बारह घटा सात कितना आ जाएगा पाँच, यानी कि बारह सेमी आधार हो गया, ठीक, और पाँच सेमी लंब हो गया, ठीक, आंसर हो गया। इस तरीका से आपको बना देना है। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए।